Back my YouTube channel and आज जो बात करेंगे आईपीसी का जो अभी जस्ट नया अनाउंसमेंट आया है, जैसे आप अगर आपकी आईडी लॉगिन करके देखते हैं तो आपको वो अनाउंसमेंट आपके नोटिफिकेशन के द्वारा मिल जाएगा, ठीक है। अदरवाइज़ नहीं मिलता है तो आपको करना क्या है, ठीक है। यहाँ पे आपको थोड़ा सा लॉगिन करने के बाद में स्क्रॉल करना है, इसके ऊपर जब आप क्लिक करेंगे तो आपको इस जगह इस तरह एक नोटिफिकेशन आएगा और क्या है नया अनाउंसमेंट वो आपको मैं यहाँ पे बता देता हूँ, ठीक है। बहुत सारे दोस्त ये भी बोल रहे हैं कि बड़े बड़े जो लीडर्स हैं समथिंग आईपी आईपीसी का जो इस वीक में या फिर लास्ट वीक में विड्रॉल जो है स्टार्ट हो जाएगा। और अभी आज का जो अपडेट है आईपी कैपिटल क्लाउड के मूल टोकन आईपीसी टोकन के लॉन्च की घोषणा करने के लिए उत्साहित हैं। टोकन को पहले वर्तमान आईपी कैपिटल सदस्य पोर्टल के एक प्रारंभिक एक्सचेंज ऑफरिंग आईईओ के माध्यम से हमारे उपयोगकर्ता के लिए उपलब्ध कराया जाएगा। उपयोगकर्ता को टोकन बिक्री में भाग लेने के लिए आई आई U S D I capital के स्टेबल कॉइन का उपयोग करने की आवश्यकता होगी। टोकन बिक्री के बाद आईपीसी विकेंद्रीकृत एक्सचेंज पैनकेक स्वैप पर सूचीबद्ध किया जाएगा और आम जनता को व्यापार करने के लिए उपलब्ध कराया जाएगा, ठीक है। यानी कि इनका जो एक स्टेबल कॉइन होगा जिसका नाम होगा आई यू एस डी डी और उसके अलावा स्टेबल कॉइन होगा, उसके बाद में जो आपका आपको जो टोकन मिलेगा उसको आप पैनकेक स्वैप के ऊपर लिस्ट होने के बाद में वहाँ से आप स्वैप कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये जो अपडेट थी और यहाँ पे जो दूसरी जो अपडेट है कि भाई घटनाओं की समय रेखा यानी कि इनकी जो डेट है तेईस अप्रैल 12 पीएम आईईओ चरण वन एंड 24 अप्रैल को जो दूसरा आईसीओ चलेगा वो चलेगा वही टाइम एंड 25 अप्रैल को भी एक आईसीओ चलने वाला है पेनकेक स्वैप डेस्क पर आईपीसी टोकन लिस्टिंग, यानी कि तेईस चौबीस को इनका आईईओ वन और टू चलने वाला है और पेनकेक स्वैप के ऊपर इनका टोकन 25 अप्रैल 12 बजे को लॉन्च होने वाला है। तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। और दूसरी उपयोगकर्ता के लिए टोकन बिक्री भाग लेने असमर्थ हैं। इस मुद्दे को हमारे आईपी क्लाउड ऐप के आसान लॉन्च के साथ हल किया जाएगा। आईपीसी आईपी कैपिटल के बहुत ही क्रिप्टो वॉलेट में दबते दाव पर लगाने के लिए आईपीसी टोकन अर्जित करने सक्षम होंगे। तो ये सब कुछ आ, कुछ मेरे को अलग सा लग रहा है क्योंकि भाई अगर विड्रॉल देना है तो इनको टोकन अभी लॉन्च करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे एक और एक प्लस पॉइंट आता है क्योंकि अगर इनको टोकन ही लॉन्च करना है तो इनको वेबसाइट में विड्रॉल रोकने से मतलब क्या इनको जो पहले के जो इन्वेस्टमेंट के जो तीन तरह के प्लान थे, ट्वेंटी डॉलर का रोबोट या फिर फोर्टी डॉलर का रोबोट या फिर नाइन्टी नाइन डॉलर का रोबोट, उसके बाद में उसको क्लोज़ करने की क्या आवश्यकता थी। तो यहाँ पे ये बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पे लग रहे हैं, परंतु मेरे को अभी यहाँ पे एक डाउट भी है बहुत सारे, और यहाँ पे थोड़ा सा और बाकी है वो भी पढ़ लेते हैं। आईपीसी टोकन को इस तरह से उपयोग बढ़ाने के लिए मतलब इन ये आईपीसी टोकन जो है यानी कि एक्सचेंज के ऊपर भी लिस्ट होने की आ, यहाँ पे आ, मतलब लिस्ट होने का एक कारण भी हो सकता है, और आईपीसी टोकन के संपर्क में आ सकते हैं ipcapital platform, IP cloud wallet and गैर अन्य टोकन, ठीक है। तो यहाँ पे एक और ये कारण था, मैंने आपको बता दिया भाई, अगर ये सब करना था टोकन तो इन्हों इन्होंने जो इन्वेस्टमेंट प्लान थे पहले तीन वो क्लोज़ किए, वो करने की क्या ज़रूरत थी। दूसरी बात की इन्होंने बीटीसी यूएसडीटी में ट्रेड करने की क्या ज़रूरत थी, तो ये बात है। और तीसरी बात की अगर इनका आ, ये ट्रेडिंग का प्लेटफॉर्म है तो इनको ये टोकन लॉन्च करने की क्या आवश्यकता थी। तो ये तीन चार बातें हैं जो थोड़ी सी अलग लग रही है। चलो कोई दिक्कत नहीं है, देखते हैं पच्चीस तारीख पाँच छः दिन बाकी हैं तो वो भी निकल जाएंगे। तो थैंक यू सो मच दोस्तों, जो अपडेट थी आपके वैलेट या फिर आपके आ, जो आपके पास जीमेल होगा उसके अंदर आपको नोटिफिकेशन मिल गया होगा, ठीक है। थैंक यू सो मच दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए आपके अपने यूट्यूब चैनल को। धन्यवाद।